Hello students, welcome to Genius Mentors. प्यारे बच्चों, आज हम अपनी क्लास 6 की english की जो हमारी ncert टेक्स्ट बुक है जिसका क्या नाम है, हनी सकल, आज हम इसके फर्स्ट चैप्टर के सेकंड लेक्चर को करने जा रहे हैं। हमारी जो चैप्टर है उसका क्या नाम है, who did patricks homework। ठीक है, कौन सी क्लास है, सिक्स क्लास है। ठीक है, तो चलिए जल्दी से अपनी अपनी बुक्स निकाल लीजिए। आपके पास भी ये बुक है ना, ये क्यों निकाल लीजिए, क्योंकि हम बिल्कुल लाइन टू लाइन पढ़ेंगे, डिफ़िकल्ट वर्ड का मीनिंग लिखते जाएंगे, ताकि जब हम चैप्टर लर्न करेंगे तो हमें चैप्टर इजी लगेगा, चैप्टर हमें आसान लगेगा। तो चलिए आज का हम अपना लेक्चर स्टार्ट कर लेते हैं। सेकेंड लेक्चर स्टार्ट करने से पहले बेटा एक बार ये जान लेते हैं कि हमने पिछले लेक्चर में क्या पढ़ लिया था। पिछले लेक्चर में हमने पढ़ लिया था एक बॉय है जिसका क्या नाम है, पैट्रिक नाम है। इसको होमवर्क करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। क्या करना पसंद नहीं है, होमवर्क करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो क्या पसंद है, इसको खेलना पसंद है। इसको वीडियो गेम खेलना पसंद है, हॉकी या बास्केटबॉल खेलना पसंद है, है ना, हमने पढ़ लिया था ये। एक दिन पैट्रिक क्या देखता है, उसकी बिल्ली एक छोटी सी गुड़िया के साथ खेल रही थी। किसके साथ खेल रही थी, एक लिटिल डॉल के साथ खेल रही थी। पैट्रिक उस डॉल को उठाता है और दूर ले जाता है। क्या करता है वो, ग्रैब्ड अवे, उठाता है और दूर ले जाता है, पकड़ता है, दूर ले जाता है। तो जब पैट्रिक उस डॉल को देखता है तो उसको क्या होता है, आश्चर्य होता है। क्या उसको सरप्राइज होता है? क्या सरप्राइज होता है कि वो कोई गुड़िया नहीं थी, क्या थी वो? वो एक टाइनीएस्ट साइज का क्या था, आदमी था। ठीक है, जब वो पैट्रिक उसको लेके जाता है, वो उसको देखता है तो लिटिल मैन चिल्लाता है, सेव मी, सेव मी, मुझे बचा लो, मुझे बचा लो, मुझे इस बिल्ली को वापस मत देना। ठीक है, अगर तुम ऐसा करोगे तो मैं तुम्हें प्रॉमिस करता हूँ, मैं तुम्हें वादा करता हूँ कि मैं तुम्हें क्या दूंगा, एक विश दूंगा, जो तुम चाहते हो, जो तुम्हारी मांग है वो मैं उसे पूरा कर दूंगा। अब पैट्रिक सोचता है कि वो कितना लकी है, कैसे है लकी? उसकी हर एक प्रॉब्लम का अब सॉल्यूशन मिल गया है। कैसे मिल गया है सॉल्यूशन? वो उसको बोलता है कि अगर तुम मेरे होमवर्क सेमेस्टर के एंड तक, कितने दिन थे वो, 35 डेज, तब तक मेरा होमवर्क कर देते हो तो मैं तुम्हें इस बिल्ली से बचा लूंगा। अब बेचारे एल्फ को ये तो पता ही नहीं कि होमवर्क क्या होता है, इन चीज़ों के बारे में तो कुछ नहीं पता। तो उसको लगता है कि मैं तो मुसीबत में फंस गया, अब मैं, मुझे क्या करना चाहिए। तो वो कहता है कि चलो ठीक है, बिल्ली से तो मैं बच ही जाऊंगा, मैं इसका होमवर्क ही कर देता हूँ। आगे की स्टोरी अब हम कंटिन्यू करते हैं। And true to his word, the little elf began to do Patrick's homework. Elf क्या होता है बेटा? एल्फ जो ये टाइनियस्ट साइज का जो ये मैन होता है ना, इसको हम एल्फ बोलते हैं। तो छोटे एल्फ ने बिगिन मतलब शुरू, पैट्रिक का होमवर्क करना शुरू कर दिया। Except there was one glitch. Glitch होता है रुकावट, एक्सेप्ट होता है अलावा, ठीक है। वहां पे एक क्या थी, रुकावट थी। क्या रुकावट थी? The elf didn't always know what to do and he needed help. Elf बेचारे को हमेशा ये नहीं पता होता था कि क्या करना है और उसको क्या होती थी, मदद की ज़रूरत होती थी। नीडेड हेल्प, हेल्प होती है मदद, नीडेड ज़रूरत, ऑलवेज हमेशा, ठीक है। एल्फ को हमेशा ये नहीं पता होता था कि क्या करना है, तो वो क्या चाहता था कि कोई उसकी मदद कर दे। कौन कर दे? Patrick. <laughs> Help me, help me, he'd say. वो फिर पैट्रिक को बोलता था मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। And Patrick would have to help in whatever way. वैसे तो पैट्रिक को भी होमवर्क करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था, लेकिन वो क्या कर सकता था बेचारा, अगर वो होमवर्क करके नहीं लेके जाएगा तो स्कूल में उसको डांट पड़ेगी। तो पैट्रिक को भी उसकी एल्फ की मदद करनी पड़ती थी इन वट एवर वे, जैसे भी हो, लेकिन उसको तो अपना होमवर्क करवाना ही था। I don't know this word, elf squeaked while reading Patrick's homework. Reading होता है पढ़ना, ठीक है। पैट्रिक्स का होमवर्क पढ़ते हुए जो लिटिल एल्फ था, स्क्वीक्ड मतलब चिल्लाना, लिटिल एल्फ चिल्लाया कि मुझे इस वर्ड का मतलब नहीं पता। गेट मी अ डिक्शनरी, मुझे एक डिक्शनरी ला दो। डिक्शनरी क्या होती है? देखो ये आपको एक बुक दिख रही होगी, इस बुक में हर एक वर्ड का मीनिंग लिखा होता है। आपके पास या आपके बड़े भाई बहन के पास भी डिक्शनरी होगी, तो एक बार उसको खोलना, उसमें देखना हर एक वर्ड का मीनिंग आपको लिखा होगा। तो ये लिटिल एल्फ जो था वो पैट्रिक को बोलता है कि मुझे इस वर्ड का मीनिंग नहीं पता, तो तुम मुझे मेरे लिए डिक्शनरी ला दो। नो, नहीं, व्हाट्स इवन बेटर, इससे बढ़िया क्या है, look up the word and sound it out by each letter. Word को देखो, मतलब word, look up the word, word को देखो एंड साउंड इट आउट, उसको बोलो, sound it out by each letter. हर एक लेटर को, उसके वर्ड के हर एक लेटर को बोलो, ए बी सी डी, ऐसे करके मुझे बोल के बताओ और बताओ कि ये वर्ड क्या होता है। आगे चलते हैं बेटा। When it comes to maths, Patrick was out of luck. वैसे तो एल्फ को भी होमवर्क नहीं आता था और मैथ्स की बात आए तो पैट्रिक को भी नहीं पता था कि मैथ्स में करे क्या। What are time tables? Little elf shrieked. Shrieked होता है ये वह शॉर्ट हाई पिच्ड क्राई। वो लिटिल एल्फ मैथ्स को देख के रोने लग जाता है और बोलता है टाइम्स टेबल्स क्या होते हैं? We elves never needed that. हमें तो इनकी कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी। And addition, subtraction and division and fraction, ये घटा गुना भाग ये सब क्या होते हैं? Here sit down beside me, you simply must guide me. अब बेचारा बोलता है कि नहीं, तुम यहाँ पे मेरे साथ बैठ जाओ। हियर, यहाँ पे मेरे साथ बैठ जाओ, बिसाइड होता है साथ में, ठीक है। You simply must guide me, तुम्हें मुझे बताना पड़ेगा कि मुझे ये होमवर्क कौन सा मैथ्स का होमवर्क कैसे करना है। Elves know nothing about human history. Elves को ह्यूमन मतलब इंसान, हिस्ट्री मतलब इतिहास, इंसानी इतिहास के बारे में एल्स को कोई जानकारी नहीं है, उनको इनके बारे में कुछ भी नहीं पता। To them it's a mystery, उनके लिए तो ये एक रहस्य है, मिस्ट्री होता है रहस्य। So the little elf already a shouter just got louder. अब उसको मतलब मैथ्स का काम दिखा तो उसको ये सारी चीज़ पहाड़ जैसी बड़ी बड़ी चीज़ें दिखने लगी। तो वो पहले तो बेचारा छोटा सा तो था ही, और वो तेज तेज से बोलने लगा। क्या बोलने लगा? Go to the library, I need books, more and more books, and you can help me to read them.
क्या बोलता है वो कि लाइब्रेरी जाओ। लाइब्रेरी क्या होती है? लाइब्रेरी पुस्तकालय एक वो प्लेस होता है बेटा जहाँ पे बहुत सारी बुक्स होती हैं। आपके स्कूल में भी एक प्लेस होगा या आपके घर पे भी होगा, एक बुक होंगी जहाँ पे बहुत सारी बुक्स होंगी। किसके लिए? पढ़ने के लिए। तो लिटिल एल्फ इसको बोल रहा है पैट्रिक को कि जाओ, तुम कहाँ जाओ? लाइब्रेरी जाओ। मुझे किन की ज़रूरत है? मुझे किताबों की ज़रूरत है, बुक्स की ज़रूरत है, बहुत सारी किताबों की ज़रूरत है, more and more books, and you can help me read them too. और तुम्हें मेरी मदद करनी होगी। किसमें? उनको पढ़ने में मेरी मदद करनी होगी। आगे चलते हैं बेटा। As a matter of fact every day in every way that little elf was a nag. Nag क्या होता है? एक पर्सन जो हमेशा हर एक चीज़ पे कंप्लेन करता रहता है, शिकायत करता रहता है, तुमने ये नहीं किया, तुमने वो नहीं किया। ठीक है, यहाँ पे भी लिखा हुआ है one who troubles someone all the time by complaining और asking them to do something. ठीक है, Patrick was always working harder than ever. Was it a drag? Drag क्या होता है? ड्रैग होता है समथिंग डल एंड अनइंटरेस्टिंग। वैसे तो होमवर्क करना उसके लिए क्या था? बोरिंग था, उसको होमवर्क करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। लेकिन उसको क्या करना था? अब एल्फ आ गया उसके पास, तो एल्फ उसके पीछे पड़ा रहता था, मुझे ये चीज़ का मतलब बताओ, मुझे वो चीज़ का मतलब बताओ, मुझे बुक्स पढ़नी है, मुझे मेरे साथ बैठ के बुक्स पढ़ो। तो उसके लिए क्या हो गया? अनइंटरेस्टिंग तो काम था ही। ड्रैग का मतलब होता है अनइंटरेस्टिंग, मतलब उसके लिए कोई काम डल था, मतलब वो उसको काम करना पसंद नहीं था, लेकिन उसको करना पड़ रहा था। Patrick was working harder than ever. Patrick पहले से बहुत ही ज़्यादा मेहनत कर रहा था। He was staying up nights, had never felt so weary. वो अपना होमवर्क करता था, सारी सारी रात क्या करता था? जागता रहता था। स्टेइंग अप नाइट मतलब जागना। Had never felt so weary. Weary का मतलब क्या होता है? थकना या थका हुआ। अब वो सारी रात जागेगा, होमवर्क करेगा, तो वो कैसा फील करेगा? वो थका हुआ फील करेगा कि उसने कभी ऐसा फील किया ही नहीं। Was going to school with his eyes puffed and blurry. वो कैसे जाता था स्कूल? उसकी आंखें कैसी थी? पफ्ड मतलब फूली हुई, और ब्लरी मतलब धुंधली।
उसकी आंखें फूली हुई मतलब सूजी हुई और ऐसी धुंधली हो जाती थी। देखो हम ना अपनी आंखें जैसे थोड़ी छोटी कर लेंगे ना, ऐसे करके देखेंगे तो हमें ना थोड़ा थोड़ा धुंधला दिखेगा। उसकी आंखें भी बेचारी की ऐसी हो गई थी। क्यों? क्योंकि वो सारी रात जागता रहता था और क्या करता रहता था, होमवर्क करता रहता था। Finally the last day of school arrived and the elf was free to go. Finally school का आखिरी दिन, कौन सा दिन? थर्टी फिफ्थ डे, पैंतीसवां दिन आ गया और जो एल्फ था हमारा वो क्या हो गया, फ्री टू गो। अब उसके, उसने किसका, पैट्रिक का सारा काम तो करवा दिया, तो वो क्या हो गया, आजाद हो गया। कहाँ के लिए? जाने के लिए। As for homework there was no more. Homework की बात करें तो अब कोई होमवर्क था ही नहीं क्योंकि सेमेस्टर हमारा खत्म हो गया। So he quietly and slowly slipped out of the back door. Slyly का मतलब होता है सिक्रेटिवली या गुप्त तरीके से, गुप्त तरीके से वो चुपचाप, क्वाइटली, वो चुपचाप कहाँ से, बैक डोर मतलब पिछले दरवाजे से, स्लिप मतलब फिसल गया, स्लिप आउट होता है, स्लिप होता है फिसलना। वो चुपचाप गुप्त तरीके से पैट्रिक को बिना बताए पिछले दरवाजे से स्लिप हो गया, निकल गया। ठीक है। Patrick got his A's, his classmates were amazed. Patrick को क्या मिला? पैट्रिक को ए ग्रेड मिला। कैसे मिला? पैट्रिक क्योंकि हार्ड वर्क कर रहा था, मेहनत कर रहा था, तो उसको क्या मिला? ए मिला। हिज क्लासमेट्स वर अमेज्ड. उसके जो क्लासमेट थे, उसके दोस्त थे, वो उनको यकीन ही नहीं हो रहा था कि पैट्रिक को ए कैसे मिल गया। His teachers smiled and were full of praise. उसके जो टीचर्स थे, उसके सर और मैम थे, वो क्या कर रहे थे, वो पैट्रिक को देख के खुश हो रहे थे और क्या कर रहे थे, फुल ऑफ प्रेज। प्रेज होता है तारीफ। उसके टीचर्स क्या कर रहे थे, पैट्रिक की तारीफ कर रहे थे। एंड हिज पेरेंट्स, और उसके मम्मी पापा, पेरेंट्स होते हैं mummy papa, they wondered what had happened to Patrick. वो ये सोच रहे थे कि पैट्रिक को क्या हो गया है। He was now a model kid. Model होता है आदर्श, वो एक आदर्श बच्चा है। दूसरे बच्चे भी उसको देख के सीख रहे हैं कि मेहनत कैसी करनी चाहिए, जैसे पैट्रिक ने मेहनत करी वैसे मेहनत करनी चाहिए। क्लीन हिज रूम, अपने रूम को साफ करता है, अपने रूम की सफाई करता है। क्लीन होता है सफाई करना। एंड डिड हिज चोर्स, मतलब वो जो अपने, अ, डेली रूटीन के जो काम होते हैं वो भी करता है।
Work that must be done every day, ठीक है। वॉज चीयरफुल, वो हमेशा क्या करता रहता था? वो हमेशा खुश रहता था, प्रसन्न रहता था। चीयरफुल मतलब हमेशा खुश रहना। नेवर रूड, कभी भी किसी से गुस्से से बात नहीं करता था, बदतमीजी से बात नहीं करता था। Like he had developed a whole new attitude, उसने एक नया ही एटीट्यूड मतलब बिहेव करने का तरीका डेवलप कर लिया, मतलब विकसित कर लिया। डेवलप्ड होता है विकास करना, उसने एक नया ही तरीका विकसित कर लिया था। You see, in the end Patrick still thought he'd made that tiny man to do all his homework. अंत में, इन द एंड, अंत में आप देखते हो कि पैट्रिक ने उस टाइनी मैन से, छोटे आदमी से अपना सारा होमवर्क करा लिया। But I share a secret, मैं तुम्हारे साथ एक सीक्रेट शेयर करता हूँ, मतलब मैं तुम्हें एक गुप्त बात बताता हूँ। क्या गुप्त बात है? Just between you and me, ये बात सिर्फ आपके और मेरे बीच रहेगी। क्या बात? It wasn't the elf, Patrick had done it himself. वहाँ पे कोई एल्फ नहीं था, पैट्रिक ने अपना काम खुद ही किया था। ये थी आज की हमारी स्टोरी बेटा। आज हमारा फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट होता है। उम्मीद है आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ आया होगा। फिर भी अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में हमें लिख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए, ठीक है। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। Bye bye.